खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
सो गाइस कैसे हो? Welcome to Daily Football Madness. और बहुत ज़्यादा ट्रांसफर न्यूज़ चल रही है मार्केट के अंदर, बार्सिलोना से रिलेटेड बहुत ज़्यादा न्यूज़ है, ऑब्वियसली उसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। लेकिन सबसे पहले Mason Mount to Manchester United here we go हो चुका है और 55 मिलियन प्लस 5 मिलियन 60 मिलियन की डील है ये टोटल। इसमें सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि हु आर द विनर्स, कौन सा क्लब विनर है। आई डोंट थिंक सो कि आई थिंक ये थोड़ा सा अर्ली होगा कहना कि चेल्सी की कोई अच्छी डील मिली है या फिर मैनचेस्टर यूनाइटेड को अच्छी डील मिली है। मेरे हिसाब से अगर अभी अर्ली स्टेजेस में देखा जाए तो एक साल का कॉन्ट्रैक्ट है सिर्फ मेसन Mount का, तो I would say कि यार चेल्सी गॉट, मतलब आजकल की मार्केट के अंदर एक साल बचा हो प्लेयर पे और 60 मिलियन ले जाना उस प्लेयर के लिए, तो I think it's a good deal for Chelsea to start with. But obviously Manchester United को वो प्लेयर चाहिए था, एरिक टेन हाग को वो प्लेयर चाहिए था, पहली साइनिंग मैनचेस्टर यूनाइटेड की। uh, अगर वो वर्क कर जाता है, जैसे Mount इस साल अच्छी परफॉर्मेंस नहीं रही, उससे पहले तीन साल, दो तीन साल बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही है उनकी चेल्सी, इसी तरह की परफॉर्मेंसेज अगर उनकी मैनचेस्टर यूनाइटेड के लिए रहती हैं तो ऑब्वियसली आपको पता है कि कोई प्राइस प्राइस टैग जो है वो याद नहीं रखता। तो अर्ली I would say कि चेल्सी के लिए अच्छी डील हो गया, वो कैसेडो पे जा सकते हैं, फोकस कर सकते हैं। But good signs for Manchester United, finally a deal done for Manchester United और एक रिलीफ होगा मैनचेस्टर यूनाइटेड फैंस के लिए। अब जल्दी से बारसा की न्यूज पे आ जाते हैं भाई, बहुत ज्यादा बारसा की न्यूज चल रही है। सबसे पहले तो यार sad news, Brozovic to Al Nassr almost here we go हो चुका है। जिस टाइम मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ रात के टाइम, तो काफी न्यूज आ रही है, फैब्रिजियो ने भी अभी रिपोर्ट किया है और वर्बल एग्रीमेंट जो है वो रीच हो चुका है। मैंने आपको कही थी ये बात, आई थिंक कल की वीडियो के अंदर कही थी, रोज वीडियो हम अपलोड करते हैं, मैंने कल की वीडियो के अंदर आपको ये बात की थी कि Brozovic हो सकता है कि वो वेट करें वाकई बार्सिलोना के लिए, या फिर हो सकता है कि वो प्रेशर क्रिएट कर रहे हो अल नसर के ऊपर अपनी बिड इंक्रीज करने के लिए या फिर अपनी वेजेस इंक्रीज करने के लिए। तो अब ऐसा लगता है कि हो सकता है कि वो got tired of waiting for Barcelona, वो नहीं करना चाहते हो या फिर वो उनको जो चाहते थे वो मिल गया। तो Brozovic to Barcelona नहीं होने वाला ऑब्वियसली। अब आप बार्सिलोना को प्लान बी के ऊपर या plan C, I think plan B Brozovic था, प्लान सी जो है वो उसके ऊपर आना पड़ेगा। I think परेहो की साइनिंग जो रूल आउट हो चुकी हुई है और द ओनली साइनिंग जो कि अब नजर आ रही है वो Romeu की है। To be very honest, 31 के Brozovic हैं, 31 के Romeu है। Romeu is not a bad option, I think is better option than, obviously not an ideal option, ये तो सबको पता है, मतलब इसके अंदर कोई रॉकेट साइंस नहीं है, आइडियल ऑप्शन नहीं है, but it's a better option than Parejo. मुझे ऐसा लगता है कि वो वर्क रेट प्रोवाइड करेंगे, पासिंग उनकी शॉर्ट पासिंग इतनी बुरी नहीं है, ठीक है, एक्सपीरियंस उनको प्रीमियर लीग के अंदर खेलने का, 2017 के अंदर वो Premier League player of the year थे फॉर साउथहैम्पटन, उस पहले वो चेल्सी में भी खेल चुके हैं, अब ऑब्वियसली वो ला लीगा को का भी उनको एक्सपीरियंस है। तो इट्स नॉट आप जैसे मैंने कहा जो हम चाहते हैं वो नहीं है, but it's a low cost solution for Barcelona और I think इसके अलावा फिलहाल अभी कोई ऑप्शन नहीं है। uh, तो ये आपको मैंने बता दी है। I think हम Romeu के ऊपर जाएंगे और अभी जेरार्ड रोमेरो जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उन्होंने Romeu की भी इंडिकेशन दे दिया है। तो आहिस्ता आहिस्ता जो है मुझे सारे ऑप्शंस खत्म होते हुए नजर आ रही हैं अपार्ट फ्रॉम Romeu, राइट। अब चूंकि Romeu बारसा अगर साइन करेगी वो एक लो कॉस्ट साइनिंग होगी, तो बारसा कुछ और डील्स के ऊपर फोकस कर रही है और डेको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं सारी चीज के अंदर। अब पहली न्यूज आ रही है कि Arda Guler की, Arda Guler will become Arda Guler hopefully. देखो Romeu हम साइन कर लेते हैं, अगर हम Arda Guler साइन कर लेते हैं और अगर हम एक राइट बैक साइन कर लेते हैं तो I would say कि it will not be a bad window considering Gundogan, Vitor Roque और इनिगो मार्टिनेज, राइट। तो समझो मतलब फाइनेंशियल सिचुएशन के अंदर ये इतनी बुरी विंडो नहीं होगी। अब डेको एज पर रिपोर्ट्स वो टर्की गए हैं, Arda Guler के एजेंट्स ने मिलने, उनके क्लब से मिलने, निगोशिएट करने एज पर रिपोर्ट्स, राइट। और आपको पता है कि Arda Guler की जो टीम है उन्होंने ये डिनाई कर दिया था वो कमीशन वाला पार्ट, तो ये डील 70 मिलियन यूरोस के अंदर, ये 20 मिलियन यूरोस के अंदर कंप्लीट हो सकती है। ब्रोजो, मुझे एक चीज कंसर्न, मेरे लिए थोड़ी सी कंसर्न है, जो कंसर्न मुझे कर रही है कि यार Brozovic के केस के अंदर फैब्रिजियो ने रिपोर्ट किया कि 23 मिलियन बारसा नहीं पे कर सकती थी, तो क्या हम 70 मिलियन यूरोस पे कर सकेंगे? पहली क्वेश्चन मार्क Arda Guler के लिए। और जो दूसरी रिपोर्ट आ रही है, पहली मैं ऑब्वियसली Arda Guler के ऊपर बात करूं, लेकिन एक और रिपोर्ट भी आ रही है जिसके लिए हमें अपफ्रंट फीस पे करनी पड़ेगी। तो मुझे ये नहीं समझ लगती या फिर हम विक्टर रो का भी हम आ, आ, वो वाला केस होगा। ऑब्वियसली यार Brozovic की तो सैलरी बहुत ज्यादा होगी, Arda Guler की तो उसकी आधी ही आधी होगी salary. Same will be the case with Fresneda also, उसके ऊपर हम डिस्कशन करते हैं। um, लेकिन Arda Guler की साइनिंग ऑब्वियसली Brozovic से लेस कॉम्प्लिकेटेड हो गई, लेकिन क्या हम अपफ्रंट फीस पे कर पाएंगे? अब इसके अंदर दो चीजें हैं, एक तो एक अगर अपफ्रंट फीस पे कर पाएंगे तो फिर हमें प्लेयर सेल करने पड़ेंगे बहुत तेजी के साथ, ठीक है, उमटीटी लंगले वही छह प्लेयर्स जिनकी हमने बात की थी, हो सकता है इसके अलावा भी कोई प्लेयर सेल करना पड़े, उसके ऊपर भी हम बात करते हैं। लेकिन दूसरी चीज ये हो सकती है जो कि मैंने विक्टर रोक के केस में भी आपको कल समझाई थी कि हो सकता है इंस्टॉलमेंट्स के अंदर, जैसे फेरन टोरेस के केस के अंदर या विक्टर रोक के केस के अंदर हम ट्राई कर रहे हैं, Arda Guler के केस के अंदर भी हम जो है वो इंस्टॉलमेंट वाला चक्कर चलता है। अगर ये चक्कर चल जाता है तो फिर मुझे ऐसा लगता है कि Arda Guler की साइनिंग हो सकती है। अब डेको अगर वहां गए हैं कुछ प्रपोजल लेके तो कुछ सोच के ही गए होंगे ना, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और I would be happy कि अगर बार्सिलोना किसी तरह से आता, because जैसे ये रिपोर्ट भी हो रहा है कि स्ट्रेटेजिक साइनिंग है, right, it's for the future, present के लिए भी हो सकती है, फ्यूचर के लिए। और मैं आपको आपसे ऑलरेडी स्काउटिंग रिपोर्ट शेयर कर चुका हूँ। He is a perfect player, I can play either side of the midfield, attacking midfield.
और नंबर टेन के रोल के अंदर भी खेल सकते हैं यार। Imagine Gavi, Pedri, Arda Guler, learning from Gundogan, this will be absolutely amazing and it is very vital. ये लोगों को उतनी समझ नहीं लग रही बात बिकॉज वो यंग प्लेयर है और हमारे पास दो प्लेयर हैं, बट इट, इट, ये स्ट्रेटेजिक साइनिंग है और बहुत अच्छी साइनिंग लग रही है मुझे। अब डेको एक और प्लेयर के लिए पुश कर रहे हैं, जैसे मैंने कहा राइट बैक के लिए Fresneda, ठीक है। अब as per reports Barca plan कर रही है कि पहली ऑफिशियल बिड मारी जाए। कहाँ तक ये डील हो सकती है? पंद्रह बीस मिलियन में डील हो सकती है, will not be a bad option मेरे हिसाब से। लोग अर्नाउ मार्टिनेज की ना, नाम ले रहे हैं, वो भी बहुत अच्छे प्रोस्पेक्ट है, लेकिन Fresneda भी बहुत अच्छा प्रोस्पेक्ट है। ऑब्वियसली हमें अब इन ऑप्शंस के ऊपर जाना पड़ेगा। अगर हम Brozovic के ऊपर अपफ्रंट फीस नहीं दे रहे अब, या फिर उनकी वो वाली वेजेस चीजें जो हैं वो नहीं आएंगी, तो हम Romeu के ऊपर फोकस कर सकते हैं। ये मेरा ओपिनियन है। और आर्दा, अगर मैं आपको ये बताता हूँ कि फॉर एग्जांपल जो छह प्लेयर्स का नाम लिया गया, फॉर एग्जांपल डेस्ट, उमटीटी, लंगले, कोलाडो हैं, उसके अंदर कैसी हैं, ये प्लेयर्स जो हैं एक आध प्लेयर हो रहे हैं, ये प्लेयर सारे ऑफलोड हो जाते हैं। अगर बार्सिलोना किसी तरह से भी Inigo Martinez, Gundogan, Vitor Roque, Romeu, Arda Guler और Fresneda, ये जितने भी प्लेयर्स मैंने आपके नाम लिए, पांच प्लेयर्स, इनको साइन भी कर लेती है और रजिस्टर भी कर लेती है। और अगर कोई और प्लेयर छोड़ के नहीं भी जाता तो I would be very happy. And obviously अगर कोई प्लेयर सेल होता है, सेल करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल न्यूज आ रही है कि Aston Villa is very much interested in Ferran Torres, ठीक है। फेरन टोरेस के अंदर वो एक इतनी कोई ब्लॉकबस्टर डील नहीं है, हमने कितने 60 मिलियन पे किए थे और एस्टन विला ऑफर कर रही है loan with an option to buy. अच्छा, अब इसके अंदर ना ऑप्शन टू बाय नहीं होना चाहिए। अगर आपको लोन पे लेके जाना है प्लेयर तो आप लोन पे लेके जाओ प्लेयर, लेकिन मैंडेटरी ऑप्शन होनी चाहिए। बारसा प्लीज, तो 25 मिलियन रिपोर्ट हो रही है और उसके अंदर भी आप मैंडेटरी ऑप्शन नहीं इंक्लूड होगी तो फिर भाई क्या बनेगा, फिर हम तो मूव ऑन ही नहीं कर पाएंगे। तो हमको मूव ऑन करना है, वरना तो रोक लो फिर फेरन टोरेस को। होनी चाहिए loan with mandatory option for Aston Villa 25 million euros. तो I would say कि चलो ठीक है, आप you move on, right, you move on to another player. इसके अलावा अंसु फाटी के लिए कोई ऑफर नहीं है, कोई डिस्कशन उसके ऊपर कोई फायदा ही नहीं बनता। इसके अलावा और कोई प्लेयर की ऑफर नहीं है। कैसी टू सऊदी वो वाले चल रही है, वी वर वेटिंग के सऊदी जो है वो दोबारा अल अहली जो है वो दोबारा ऑफर करें, बारसा को भी 20 मिलियन को इंप्रूव करें जो अपफ्रंट फीस है, और वेजेस को भी इंप्रूव करें, वो भी कैसी वेट कर रहे होंगे। अच्छा, एक और न्यूज़ है कि Dembele, एक और अच्छी न्यूज़ आप कह सकते हैं उसको कि Dembele is very close, he wants to stay, वो नहीं छोड़ के जाना चाहते और वो बारसा की टर्म्स पे एग्री है। अब देखो, अब वो कोई ड्रामा नहीं हो रहा ना उसका कोई एजेंट ड्रामा कर रहा है जैसे पिछले समर में किया था, तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, मुझे उसके बारे में कुछ भी कहते हुए नहीं सुनेंगे, क्योंकि मैनेजर रोकना चाहता है, क्लब उसको रोकना चाहता है अपनी टर्म्स के ऊपर, और वो रुकना चाहता है, खत्म बात कहानी।
अब प्रॉब्लम मुझे वहां पे शुरू होता है, उन प्लेयर से शुरू हो होता है जिनकी परफॉर्मेंस भी कम होती है, ठीक है, सीधी सी बात है, परफॉर्मेंस भी उतनी नहीं होती, वो अपनी टर्म्स के ऊपर चीजें भी मांग रहे होते हैं, वो क्लब जब उनको छोड़ने का कहता है तो वो छोड़ते भी नहीं है। तो यहाँ पे मेरी प्रॉब्लम शुरू होती है और मुझे गुस्सा आता है और फिर लोगों को लगता है शायद मुझे इन प्लेयर, किसी प्लेयर से कोई प्रॉब्लम है। अब आप देख लें Dembele का क्या सागा था और अब आप सिचुएशन देखें तो I have no problem with Dembele, ठीक है, एक अच्छी ऑप्शन एक्सटेंड कर देंगे बारसा की टर्म्स पे। अगर ऑफर फ्यूचर के अंदर हमें ऑफलोड भी करना पड़े तो पैसा मिलेगा, जैसे मैंने पिछले समर में कहा था, अगर बारसा की टर्म्स पे करेंगे और वेजेस कम है तो सेल करना भी आसान होता है प्लेयर को। This is how it is, right. तो ये चीजें समझने की बहुत जरूरत है, फाइनेंशियल सिचुएशन के अंदर ये चीजें बहुत बहुत जरूरी हैं। सो गाइस, ये न्यूज चल रही है अभी बार्सिलोना की, अभी तक जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ सुबह और भी न्यूज आ सकती है, चेंज हो सकती है, उसके ऊपर जो है वो हम बाद में रिएक्ट करेंगे। But transfer market is hot, Barcelona की न्यूज इज हॉट, और अपना ओपिनियन दें कमेंट सेक्शन में रिगार्डिंग ऑल द डिस्कशन जो हमने अभी की है बार्सिलोना से रिलेटेड एंड Mount से related. Like, subscribe, share, keep enjoying football. Until next time, it's a goodbye from me, Visca Barca.